हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? स्टूडेंट्स, आज हम रिव्यू करने वाले हैं Gurgaon के न्यू कॉलेजेस को। Manesar government college, Farukhnagar government college, Pataudi government college. क्या रीज़न है स्टूडेंट्स इन कॉलेजेस के अंदर सीटें भी पूरी नहीं हो पा रही हैं? आपको इन कॉलेजेस के अंदर एडमिशन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए? एक पूरा रिव्यू आज हम आपको देंगे, बने रहिए हमारे साथ में। दोस्तों, Gurgaon के अंदर पहले तीन कॉलेज हुआ करते थे। सबसे पहले हम बात करें girls government college, then फिर बात करें द्रोणाचार्य गवर्नमेंट कॉलेज, जो कि डीएसडी कॉलेज के नाम से भी जाना जाता है, रेलवे रोड पर स्थित है। जो girls government college है स्टूडेंट, सीधी सी बात है, लड़कियों के लिए ही अवेलेबल है तो लड़कियां ही एडमिशन लेंगी। Then फिर था डीएसडी कॉलेज, इसके अंदर लड़के लड़कियां दोनों एडमिशन ले लेते थे, लेकिन वर्कलोड इनका काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ था। Then फिर सेक्टर नाइन गवर्नमेंट कॉलेज आया। दोस्तों, सेक्टर नाइन गवर्नमेंट कॉलेज के आने से पुराने दोनों कॉलेजेस का वर्कलोड काफ़ी कम हुआ। स्टूडेंट्स, अब जो नए कॉलेजेस आ गए हैं, Farukhnagar government college, Pataudi government college, Sohna government college, क्या रीज़न है कि इनकी सीटें भी पूरी नहीं हो पा रही हैं? तो डिस्कस करेंगे हम, बने रहिए हमारे साथ में। दोस्तों, ये जितने भी नए कॉलेज ओपन हुए हैं, इनके पास में अभी तक इनकी खुद की बिल्डिंग भी पूरी तरीके से तैयार नहीं हुई है। आसपास के किसी स्कूल्स में बड़ी मुश्किल से क्लासेस इनकी चल रही है, अभी तक इनको कोई नए ग्रेडिंग भी नहीं मिली है। अगर कोर्सेज की बात करें तो नॉर्मल बीए बीकॉम लेवल के कोर्स हैं, ना ही इन कॉलेजेस में कोई मास्टर कोर्स है, ना ही इन कॉलेज के पास में बीएससी के कोर्स हैं। तो स्टूडेंट्स के पास में काफ़ी लिमिटेड ऑप्शन हो जाता है। हर स्टूडेंट चाहता है कि कॉलेज में जाए, आराम से पढ़ाई करे, बिल्डिंग हो, पंखे चल रहे हों, लेकिन इन कॉलेजेस के अंदर कुछ अच्छा सिस्टम अभी है ही नहीं। स्टूडेंट्स, यही रीज़न है कि इन कॉलेजेस के अंदर सीट्स पूरी नहीं होती है। 2018 में रिठोज स्थित राजकीय महाविद्यालय के नए भवन का निर्माण अभी तक नहीं हो पाया है। ऐसे में manesar स्थित महाविद्यालय भी उधार के भवनों पर चल रहा है। इधर पटौदी में खुले राजकीय महाविद्यालय की कक्षाएं भी पास के एक सामुदायिक भवन में चल रही हैं। तो दोस्तों, इस तरह की फैसिलिटी अभी चल रही है आज के टाइम पे, जहां पर प्राइवेट यूनिवर्सिटीज इतनी सारी ओपन हो रखी हैं। गवर्नमेंट को कुछ फैसिलिटी देनी चाहिए। बेसिकली इन कॉलेजेस के अंदर वो स्टूडेंट्स जाते हैं खासकर जो कि ज़्यादा स्पेंडिंग पावर नहीं रखते हैं, तो गवर्नमेंट को इन कॉलेजेस की सुध लेनी चाहिए ताकि स्टूडेंट्स अपना करियर बना सके। दोस्तों, इस तरह के इंपॉर्टेंट अपडेट्स लेकर हम लगातार आपके पास में आते रहते हैं। स्टूडेंट्स, सभी तरह के इंपॉर्टेंट अपडेट्स जानने के लिए एजुकेशन के रिगार्डिंग आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।